एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को BBMKU यूनिवर्सिटी में FYUP Sem-1 या फिर Sem-2 में आप सभी बच्चों का देखिए AEC English का पेपर है, जिसमें आप सभी बच्चों को इंग्लिश कम्युनिकेशन बेसिकली पढ़ना है। तो इसके हमने देखिए तीन क्लासेस अपलोड कर दिए थे, जहां पर आप सभी बच्चों का लगभग दो यूनिट कंप्लीट हो चुका था। आज हमारा आप सभी बच्चों का ये AEC English का थर्ड नंबर क्लास है, जहां पर हम लोग आज जो हमारा यूनिट थर्ड स्पीकिंग स्किल्स है बेसिकली, उसमें पूरा टॉपिक का कंप्लीट हो जाएगा। Monologue, dialogue, group discussion, effective communication, miscommunication, interview, public, ये जो टॉपिक दिया हुआ आपका यूनिट नंबर थर्ड में वो कंप्लीट होगा। वीडियो ध्यान से देखिएगा, वीडियो लंबा जरूर जाएगा लेकिन पूरा टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा इसी वीडियो में। तो वीडियो पसंद आएगा तो मेहनत को लाइक और शेयर करने में कमी मत करिएगा, ताकि हर बच्चे के पास ये वीडियो पहुंच सके और वो अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी कर सके। तो चलिए मिलते हैं, तो चलिए शुरू आज के वीडियो शुरू करते हैं। और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप, Facebook page का लिंक मिलेगा, तो आप जहाँ आप उनसे जुड़ना चाहते हो जुड़ सकते हैं। और आपके जो भी देखिए सब्जेक्ट्स हैं, major, minor, M D C, A C, B S C, सबके सब हमारे प्लेलिस्ट पे बना हुआ है, चैनल पर प्लेलिस्ट बनाओ, देखिए और एग्जाम की तैयारी करिए, ठीक है। देखिए मोनोलॉग मतलब ही होता है हमारे पास एक वर्ड आता है, इसका मतलब होता है ग्रीक वर्ड है बेसिकली, इसका मतलब होता है मोनोलॉगस, इसका मतलब होता है सॉलिटरी। सॉलिटरी स्पीच मतलब हमारे पास मोनोलॉग बेसिकली एक स्पीच है जो किसी भी सिंगल कैरेक्टर के द्वारा दिया जाता है। ये मान के चलते हैं आप एक इंडिविजुअल है, एक पर्सनैलिटी, आप खुद ब खुद क्या करें, स्पीच दे रहे हैं। तो एक सिंगल कैरेक्टर के द्वारा जो स्पीच प्रेजेंट क्या होता है, most often to express their mental thought aloud through sometime also to directly addresses one another character और द ऑडियंस। यानी अगर आप अकेले के लिए आप कह सकते हैं अपने विचारों को के सामने प्रदर्शित करते हैं या दिखाने की कोशिश करते हैं, तो उसे आप मोनोलॉग में मान के चलते हैं। Monologues are commonly across the range of dramatic media. जैसे आपको मालूम होगा कोई भी एक्टर जो होता है वो प्ले करता है तो सबसे पहले उस कैरेक्टर में अपने को खुद को ढालता है, ताकि वो उसे, उस प्रकार का देखिए कह सकते हैं अपने आप से उस लोगों के सामने प्रदर्शित करे तो लोग लगे कि हाँ वो उसने कैरेक्टर प्ले किया है। As well as non dramatic media such जैसे पोएट्री में हो गया। Monologue share such in common with several other literacy devices including इसमें होता है देखिए सॉलिक्यूनेस होता है, एपोस्ट्रोफिस होता है एंड असाइड होता है। There however distinguish between each other, ये तो छोड़ कोई काम का नहीं है। बस मोनोलॉग या तो मतलब उस कैरेक्टर में या फिर कह सकते हैं वो स्पीच किसी कैरेक्टर के द्वारा प्रेजेंट करना जो सिंगल कैरेक्टर द्वारा दिया है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं मोनोलॉग में काउंट करते हैं, ठीक है। तो आप इसका डेफिनेशन लिख लीजिएगा। अब ये देखिए मोस्टली दो टाइप का होता है, एक होता है इंटीरियर, एक होता है हमारे पास ड्रामेटिक होता है, यानी एक इंटीरियर आंतरिक हो जाएगा और एक ड्रामेटिक हो जाएगा हमारे पास। अब इसमें पेपर में क्या सवाल पूछता है कि write the importance of monologue. Monologue का देखिए इंपॉर्टेंस बताइए। तो देखिए द हम लोग दोनों जानेंगे, एडवांटेज भी जानेंगे या फिर इंपॉर्टेंस बोले, दोनों मतलब एक ही हो जाएगा लगभग लगभग। इंपॉर्टेंस भी जानेंगे और इसका डिसएडवांटेज जानेंगे। तो the monologues, sorry, the monologue is the key to the inner soul of a character. यानी देखिए किसी भी कैरेक्टर का जो आपका अंदर का आत्मा जिसे हम लोग कहते हैं, ठीक है, हमारे हिंदी टर्म में जब कहेंगे तो इनर सोल हो जाएगा हमारे पास, और ये कैरेक्टर किसी भी कैरेक्टर का जो अंदर का आत्मा होता है वो इसे दर्शाने दर्शाता है।
When this character is delivering a monologue, जब कोई भी कैरेक्टर या मान लीजिए कैरेक्टर जब है एक मोनोलॉग को क्या डिलीवर कर रहा है, ही और शी मतलब वो कोई भी उसका लड़का या लड़की, is allowing the audience और the listener into their body mind spirit, यानी वो सामने ऑडियंस को कह सकते हैं कंट्रोल करता है कि हाँ उस कैरेक्टर में अंदर तक बिल्डअप कर सकता है कि लोग उसमें इंटरेस्ट लगाते हैं। The character speech becomes flow, character का जो स्पीच होता है वो बिकम फ्लोलेस हो जाता है। When the monologue is providing character, जब मोनोलॉग बेसिक क्या करता है कैरेक्टर की प्रोवाइड करता है, वो एक मैसेज या फिर इंसाइट बताता है। It has strength in how it is delivered and why it being conveyed. देखिए वो किस प्रकार इस स्पीच को डिलीवर करता है, किस प्रकार लोगों को कह सकते हैं अपनी ओर आकर्षित करता है या फिर आ, सम, लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्टिव करता है, ये बताया हुआ है। The monologue is special because it is something that can be part. Monologue जो बेसिकली है ये डायलॉग को पार्ट रख सकते हैं। It must be ये जो बेसिकली होता है ये अलोन होता है, हमेशा अकेले रहता है। अब इसके डिसएडवांटेज देखिए क्या क्या, अब इसका मतलब इसके क्या सकते हैं, इसकी बुराइयाँ बोलिए, इसके क्या क्या डिसएडवांटेज होते हैं, ये हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। देखिए तो it is spoken by one person, ये जो है एक पर्सन द्वारा बोला जाता है। It is a character's point of view, यानी वो उस कैरेक्टर का पॉइंट होता है बेसिकली, यानी वो क्या बताना चाहता है उस कैरेक्टर के हिसाब से। We really don't know what the other peoples of characters, मतलब आप बताइए एक जन के बारे में बताइएगा, बाकी क्या सोचेंगे या बाकी क्या कैरेक्टर्स है, उनका नजरिया अलग अलग हो सकता है। One way talking allows the student, allows the students और character to make errors while without being challenged by anybody. यानी देखिए यहाँ पर एक ही तरीका ये कह सकते हैं, ये जो चैलेंज किया जाता है या फिर कोई गलती बताया जाएगा वो सिर्फ एक ही पर्सन या एक ही तरफ के लोग बताया जाएगा। हमारे पास यहाँ पर कोई ग्रुप डिस्कशन यहाँ पर नहीं किया जाता, ये बताया हुआ है, ठीक है। तो ये पहला हो गया हमारे मोनोलॉग। अगला होता है डायलॉग। देखिए डायलॉग मतलब जैसे कि आप लोग भी कोई वो मूवी देखते हो भाई, डायलॉग मारता है हीरो हीरोइन जो भी रहता है हमारी पर्सनैलिटी, तो डायलॉग बहुत फेमस है। डायलॉग मतलब होता है बेसिकली हमारे पास क्या, एक कोई वर्ड या फिर कह सकते हैं एक सेंटेंस। तो डायलॉग का मतलब होता है, डाई मतलब होता है दो और स्पीक मतलब होता है लोग, जिसमें कहते हैं। इन दिस सेंस अगर हम लोग कहा जाए तो two peoples are speaking to create, दो पर्सन जो रहते हैं वो डायलॉग को बेसिकली क्रिएट करते हैं। डायलॉग इज अ स्पोकन और वर्बल क्या है कम्युनिकेशन दैट इंक्लूड्स, जिसमें कम से कम दो कैरेक्टर तो होने आवश्यक है। अगर आप किसी को डायलॉग बोलिए भाई कम से दो कैरेक्टर तो पहले होना चाहिए। तो dialogue is very important. Dialogue जो है कम्युनिकेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। It allows people to understand other view points without pitting themselves against other different practice. It is not a back and forth discussion, not a debate और rebuttal. It is a rather a chance to frame a problem created by both independently voicing your perspective on. देखिए मान के चलते कोई विवाद हो गया, अब कोई विवाद में क्या किया आपने किसी बाजी पे बयानबाजी किया, ठीक है, बयानबाजी मतलब डायलॉग दिया। अब वो डायलॉग क्या हो गया, आपने उस प्रॉब्लम के टाइम पे क्या किया, उस बात का निपटारा किया, तो वो आपके लिए हिसाब से डायलॉग हो जाता है। और डायलॉग क्या होगी, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, चाहे वो आप फिल्म नजर से देखिए या आपके द्वारा जो दिए कथन है इसमें कम से कम दो होने की जरूरत है। तो ये हमारे पास हो गया। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल समझाया गया, एक सीन बताया जाए, ठीक है? टू फ्रेंड्स है जो रोड पे स्ट्रीट पे मिलते हैं। एक का नाम है मार्था, वो जॉन को बोलती है हेलो जॉन, यहाँ गलती लिखा गया एच ई डबल एल होगा, गलत हो गया स्पेलिंग, इसे काट दीजिए, सही कर लीजिए, ठीक है। Hello John, how are you? John बोलता है भाई I am just fine and how are you? John बोलता है अरे भाई मैं तो अच्छा हूँ, और तुम कैसे हो? मार्था बोलती है थैंक यू फॉर अच्छा आपका पूछने के लिए अच्छा आभारी हूँ, मैं भी अच्छी हूँ। How is your job searching coming along? आपका जॉब सर्चिंग मतलब जॉब जो सर्च करे वो किस पर चल रहा है? John my job searching is going rather, मैं मैं जॉब सर्चिंग जो पहले से भी क्या धीमा चल रहा है। I am afraid, मैं थोड़ा सा डरा हुआ हूँ, जो कैसे कप कपा रहा हूँ। Are you still working at Smith and क्या तुम अभी भी स्मिथ और जॉन्स के वर्किंग, कैसे स्मिथ और जो जॉन्स कंपनी है, सन्स कंपनी है, वहाँ पर तुम अभी वर्क कर रहे हो? तो यहाँ पर इन दोनों बीच में जो कन्वर्सेशन हो रहा है या फिर दो लोग कम से कम चाहिए, तो इस प्रकार के जो कह सकते हो हम लोग क्या कहते हैं डायलॉग आता है। और मोनोलॉग मतलब होता है जब सिंगल बात किया जाता है तो मोनोलॉग, और डबल हो जाएगा तो हमारे पास डायलॉग हो जाएगा। अब देखिए इसका क्या इंपॉर्टेंस है ये हमें जानना पड़ेगा, क्योंकि पेपर में यहाँ से इंपॉर्टेंस पूछा जाता है। तो बताया हुआ है कि when two parties have framed an issue and see the issue differently, dialogue can be employed as an effective communication tool to help the party understand each other point of view. देखिए जब मान के चलते कोई एक इशू हो गया, कोई झमेला हो गया, ठीक है, दो पार्टीज के बीच में, अब दोनों पार्टीज का अपना अपना भाई बयान है। डायलॉग क्या करता है, एक इफेक्टिव रोल प्ले करता है इन दोनों पार्टीज को क्या कहते हैं समझाने में, मदद करने में, या फिर एक इंपॉर्टेंट रोल लगता है ताकि दोनों को विचारधारा को समझा सके। इट ब्रिंग्स, ये लोगों को क्या लाता है, सामने लाता है। हु अगर कोई नेचुरली नहीं है, मान के कोई दूर पे है भाई, किस तरह दोनों विचारधारा सामने काम करता है। It is a process to successfully related to people who are different from you, they different. देखिए ये लोगों के बीच में क्या करता है, एक जो हमसे अलग है या फिर हम लोग इसको मानते हुए अलग है, ये हमारी कैटेगरी है, उनको भी देखिए साथ लाने का काम करने में ये जो इसमें डिफरेंसेस जो होते हैं, इसमें जेंडर, रिलीजन, वर्क, ये सब के सबको खत्म करने की कोशिश करता है। Dialogue is not problem solving cess directly, it is the instant purpose that build bridges of understanding. Basically लोगों के बीच में क्या करता है, अंडरस्टैंडिंग जनरेट करता है, ताकि लोगों के बीच में जो मिसअंडरस्टैंडिंग रहे या फिर कंप्लीट हो जाए, ये सब के सब धीरे धीरे कंप्लीट खत्म हो जाता है, ठीक है। तो ये डायलॉग हो गया हमारे पास। अगला देखिए हमारे पास ग्रुप डिस्कशन, आपके सिलेबस का टॉपिक है। और ग्रुप डिस्कशन मतलब अगर बात किया जाए तो अभी आप class tenth twelfth pass out होके आए हैं तो भाई आप लोग ग्रुप डिस्कशन का मतलब समझते होंगे कि ग्रुप डिस्कशन मतलब लोगों या फिर कह सकते हैं अपने दोस्तों के बीच बैठ के किसी टॉपिक पे चर्चा करना, या फिर कोई एक्टिविटी हमारे पास एकेडमिक का, बिजनेस का, एडमिनिस्ट्रेटिव का, जहाँ पर हम लोग क्या करते हैं ओरल प्रैक्टिस करते हैं। ओरल प्रैक्टिस मतलब हमारे पास देखिए दो प्रकार का होता है, बोल बाल के हम लोग विचारधारा अपना शेयर करते हैं। तो ग्रुप डिस्कशन में क्या होता है, हमारे पास आइडियाज का एक्सचेंज होता है, विचारों का आदान प्रदान होता है, फीलिंग्स का आदान प्रदान होता है। द एक्सचेंज ऑफ आइडियाज के एक सिस्टमेटिक वे में क्या होता है, जैसे मान के चलते हैं किसी टॉपिक उठा के अभी कोई ग्रुप होगा जहां पर आपने टॉपिक उठाया, उस टॉपिक पे क्या होता है आपके विचारधारा के लोग हो सकते हैं, कुछ आपके विचार के नकारात्मक हो सकते हैं, दोस्त आपके कुछ होंगे कि हाँ ये होना चाहिए था ये, तो इस प्रकार ये हमारा ग्रुप डिस्कशन काम करता है। तो पार्टिसिपेंट जो होता है एक दूसरे को फेस करते हैं, एक सेमी सर्कल मतलब अर्ध परिमाप में भाई किसी प्रकार का हो सकता है, कोई जरूरी नहीं है, और सबके सब किसी टॉपिक पे अपने क्या करते हैं विचार रखते हैं, ये हमारा क्या कहलाता है ग्रुप डिस्कशन कहलाता है। अब देखिए ग्रुप डिस्कशन का इंपॉर्टेंस क्या है ये हमें समझना पड़ेगा। तो इंपॉर्टेंस ऑफ ग्रुप डिस्कशन, तो ग्रुप डिस्कशन डिस्कशन क्या है, किसी भी टॉपिक पे क्या करता है लोगों के जो विचार है या फिर जो हाँ माइंडसेट है या फिर वो भी हम बताता है कि लोग है, लोगों का विचार किसी टॉपिक पे क्या है क्या नहीं। तो डिस्कस करते हैं हम टॉपिक अपने फ्रेंड के साथ, क्लासमेट के साथ, तो हमें सीखने का भी क्या करता है मौका देता है और हमें कह सकते हैं परफेक्ट बनाने में भी इसका बहुत ज़्यादा योगदान है। जैसे यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बताए गए हैं, it helps in learning more, ये हमें क्या करता है सीखने में क्या करता है बहुत ज़्यादा मदद करता है। अगर किसी टॉपिक के बारे में हमें नहीं पता, जैसे अभी मान के चलते हैं आजकल के देखिए आजकल जो हम लोग क्या करते हैं न्यूज़ न्यूज़ मीडिया हम लोग नहीं देखना छोड़ दिए। क्या करते हैं आजकल हम हम लोग इंटरनेट पे देखिए किसी न किसी कह सकते हैं जो अच्छे पढ़ाते हैं, जैसे मैं फॉलो करता हूँ बेसिकली अंकित अवस्थी सर को फॉलो करता हूँ, जिनके थ्रू मैं जितना भी मेरा जीएस का पार्ट रहता है या करंट का पार्ट रहता है वो सारा का सारा मैं कवर होता है। तो मुझे देखिए ना मैं आ, कह सकते हैं न्यूज़ देखता हूँ ना कुछ करता हूँ, बस मेरे पास करंट अपडेटेड जो जानकारी चाहिए वो मुझे वहाँ से सारा का सारा प्राप्त हो जाता है। तो भाई मेरा समय बचता है, मैं पूरा दिन भर का कोटा सारा का सारा वहाँ से मेरा कंप्लीट हो जाता है। तो इस प्रकार अगर मेरे पास उसके बाद क्या होता है किसी टॉपिक पे चलिए बात चल रहा है, तो मैंने अपने ग्रुप में जो दोस्त था मैंने उससे शेयर किया कि हाँ इस टॉपिक पे क्या विचार लगता है आपको जो लगता है, तो ये हमें सीखने में भी क्या करता है भाई बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो ये स्टूडेंट के कह सकते हैं या फिर जो पार्टिसिपेंट रहता है उनको किसी सब्जेक्ट के बारे में या फिर कोई लेसन चल रहा है उसमें सीखने में इसका बहुत बड़ा योगदान रहता है। तो it helps in learning more, इसका क्या हो जाए पहला। दूसरा क्या हो जाएगा, ये हमें नए नए आइडियाज या फिर कह सकते हैं आइडियाज जनरेट करने में क्या करता है मदद करता है। किसी भी टॉपिक पे देखिए हर आदमी का नजरिया अलग अलग हो सकता है। जैसे अभी बात कीजिए हमारे देश में, तो देश में अगर बात की जाए जॉब को लेके, तो भाई जॉब को लेके मैं मान के चलता हूँ कि वर्तमान जो हमारी गवर्नमेंट है उन्होंने जॉब के लिए आ, पहली गवर्नमेंट भी जो थी वही अभी भी हाल है, कोई चेंजेस नहीं है जॉब को लेकर। लेकिन बात ये है कि आप किस नज़रिए से देखते हैं, सबका देखिए नज़रिया अलग होता है, किसी को ये गवर्नमेंट पसंद है किसी को, तो ये हमें आइडिया जनरेट करता है कि भाई किसी का क्या रोल मॉडल हो सकता है, किस प्रकार होना चाहिए। तो हम नए नए देश को जिस प्रकार अभी लोग देखते हैं स्टार्टअप का दौर चला हुआ है। पहले दो हज़ार चौदह से पहले देखिए स्टार्टअप नहीं था, ऐसा कुछ नहीं था। डिटेल बेसिकली क्या था, जब तक मार्केट में जियो नहीं था तो भाई जियो आया तब ना आज हम लोग देख रहे हैं नए नए कॉन्टेंट क्रिएटर देख रहे हैं या फिर आइडियाज़ देख रहे हैं। तो ये हमें आइडिया जनरेट करने में क्या करता है भाई हेल्प करता है। तो it helps in generating more ideas about a topic. देखिए अगला है हमारे पास it help the student to know their shortcoming. Basically अगर बात की जाए ये हमें मदद करता है ताकि हम अपने आप को इम्प्रूव भी कर सकें। अगर हमारे चीज़ में या फिर हमारे में क्या कह सकते हैं हमारे जैसे कोई बच्चा होता है, जैसे हम ही लोग देखिए पढ़ाते पढ़ाते क्या होता है किसी को एक्सपीरियंस हो जाता है, तो ये बच्चों को देखिए क्या करते हैं छात्र छात्राओं जो स्टूडेंट या पार्टिसिपेंट भी बेसिकली उनको क्या करता है अपनी कमजोरियों को ये दूर करने का मौका देता है कि हम लोग इसे दूर कर सकते हैं। फिर ये हमें क्या करता है एक कॉन्फिडेंस बेसिकली बिल्ड करता है कि हमारे मन में कॉन्फिडेंस है कि भाई हम लोग इस टॉपिक बता सकते हैं, हाँ हमारी विचारधारा हम इस चीज़ को सीख सकते हैं, इसके बारे में बता सकते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ताकि हम अपने जो कॉन्फिडेंस है इसको बिल्ड कर सके या जो बेसिक कॉन्फिडेंस है उसको बढ़ाने में मदद करता है। फिर ये बेसिकली क्या करता है it prepares participant for oral test by enhancing the oral. देखिए ये बेसिकली स्टूडेंट को क्या करता है प्रिपेयर करवाता है। ओरल मतलब भी होता है जैसे आपने बचपन में या फिर आपके भाई बंधुओं का स्कूल में क्या चलता है, ओरल टेस्ट चलता है। भाई उन्होंने पेपर दिया, एग्जाम में पेपर दिया, क्लास जहाँ तक हमने देखा था, देखिए क्लास वन टू के बच्चों के साथ में भी चलता है, वहाँ उन्होंने बच्चों ने पेपर दिया, बच्चों से पेपर लिखवाया, उनके बाद उनसे पूछा जाता है कि हाँ बच्चों बताओ ये क्या है। तो एक प्रकार से ओरल मतलब होता है हमारे पास, या फिर वाइवा आप इंटरव्यू बोल दे कोई दिक्कत नहीं है, आपसे आपकी विचारधारा रखवाई जाती है, आपके विचार किसी आदमी के थ्रू आप क्या सोचते हैं क्या नहीं, तो ये हमारे पास एक ओरल टेस्ट हमारे ओरल स्किल को बढ़ाने में क्या करता है, एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो मैंने आपको इसमें पांच पॉइंट बता दिए। अगला टॉपिक है हमारा, देखिए सिलेबस में दिया इफेक्टिव कम्युनिकेशन। देखिए हमने कम्युनिकेशन पढ़ लिया है, कम्युनिकेशन मतलब इंफॉर्मेशन बेसिकली शेयरिंग करना, ठीक है। मास कम्युनिकेशन मतलब बड़े पैमाने पे जब हम लोगों से अपने एक दूसरे विचारों शेयर करते हैं वो मास कम्युनिकेशन होता है। लेकिन एक दिया हुआ हमारे पास इफेक्टिव कम्युनिकेशन, तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन का पार्ट है जब दो और दो से ज़्यादा पर्सन जो रहते हैं वो अपने मैसेज को क्या करते हैं, सक्सेसफुली डिलीवर करते हैं, रिसीव करते हैं, आ, समझते हैं। तो इस प्रकार के कम्युनिकेशन को हम लोग इफेक्टिव कम्युनिकेशन काउंट करते हैं। In other word the communication set communication कब इफेक्टिव बोलेंगे, जब पार्टीज या सेंटर द्वारा जो भेजा गया जो मैसेज है या फिर कह सकते हैं जो सिग्नल भेजा गया वो समझे, केयरफुली लिसन करे और उसके बाद वो उस पर कार्य करे, तो इस प्रकार के कम्युनिकेशन को हम लोग क्या कहते हैं, इफेक्टिव कम्युनिकेशन पार्ट करते हैं। अब देखिए इसके क्या क्या इंपॉर्टेंस है ये भी समझने की कोशिश करिएगा। It help the participant to understand their role clearly. ये जो कैरेक्टर है या फिर कह सकते हैं जो हमारे पास जो रोल मॉडल है पार्टिसिपेंट का, वो उनको उनको का, एक प्रकार का काम करना चाहिए कि वो उस पर ठीक से सुने और उसके हिसाब से परफॉर्म कर सके। ये उनके एटीट्यूड्स को, आ, उनके कैरेक्टर बिल्डअप को उनके क्या करता है, मजबूत करता है। जो भी इंप्लॉयज रहते हैं, ये स्पीकिंग पावर को बढ़ाने की कोशिश करता है। इंफॉर्मेशन ट्रांसफर प्रोसेस में क्या होता है, ईजी होता है। ये मोटिवेट करता है कि लोगों को कि अच्छे से वो वर्क कर सकते हैं। ये लोगों के बीच में क्या सकते हैं, भेदभाव को मिटाता है। It allow us to deal with, हमें कोई भी सिचुएशन है उसे प्रॉपरली क्या डील करना सिखाता है। इट हेल्प अस टू कह सकते हैं रिलेशनशिप जो गोल कह सकते हैं हमारे पास जो लक्ष्य, मान के कोई वर्क काम कर रहा है, सी यूनिट में काम कर रहे हैं, तो आपका यूनिट में क्या रहता है, एक गोल रहता है कि हमें इस लक्ष्य को प्राप्त करना है। तो आपके टीम मेंबर के बीच में क्या करता है, रिलेशनशिप अच्छा बिल्डअप करता है। ये नेगेटिव इमोशंस को क्या करता है, काम के दौरान दूर रखता है। तो ये इसका इंपॉर्टेंस हो गया हमारे पास, ठीक है। अब हमारे पास देखिए अगला है मिसकम्युनिकेशन। ये भी आपके सिलेबस का टॉपिक है जिसमें मिसकम्युनिकेशन आपको पढ़ना है। तो मिसकम्युनिकेशन मतलब होता है क्या हमारे पास, जब हमारा कम्युनिकेशन फेलियर हो जाए, मतलब कम्युनिकेशन फेलियर मतलब आप भाई किसी चीज़ के बारे में बताने गए, जैसे एग्जांपल देता हूँ कि भाई जैसे हमारी यूनिवर्सिटी के द्वारा क्या होता है, भाई कोई चीज़ जानकारी दिया जाता है, लेकिन वो जानकारी अगर थोड़े और स्पष्ट शब्दों में रहेगी तो बच्चे क्या होंगे, खुद ब खुद पढ़ के समझ सकते हैं। मैं एकदम प्रैक्टिकली बता रहा हूँ जो होता है हमारे पास। तो जैसे सरकार के द्वारा भाई कोई नोटिफिकेशन जारी इतना फलना ढिकाना, भाई एकदम क्लियर नोटिस देते तो भाई हर कोई बच्चा पढ़ के समझ सकता है, तब तो किसी सुनने नहीं पड़ी, वो खुद समझ सकता है। तो मिसकम्युनिकेशन मतलब होता है कम्युनिकेशन में फेलियर होना। It occurs when intended message जब नहीं समझ में आएगा तो उसे क्या कहते हैं, मिसकम्युनिकेशन कहते हैं। क्या क्या कारण हो सकते हैं, तो देखिए हमारे पर बताया हुआ है कि एजम्पशन जो होता है इसका सबसे बड़ा कारक होता है, एजम्पशन सबसे बड़ा मिसकम्युनिकेशन होता है जब बच्चे या फिर कोई सही से सुनता नहीं है या इन्फॉर्मेशन सही से डिलीवर नहीं होता है, आधा इन्फॉर्मेशन होता है, तभी मिसकम्युनिकेशन। ईमेल दूसरा क्या है हमारे मिसकम्युनिकेशन जरिया, in email you can't tell a person tone, उसके पर्सन को देखिए टोन को तो भाई नहीं भेज सकते क्या है क्या नहीं, आप उसे इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, लेकिन अपने विचारधारा तो शेयर नहीं कर सकते भाई कैसा चल रहा है कैसा नहीं चल रहा है। तो ये हमारे पास क्या होते हैं कॉजेज, क्या क्या कारण होते हैं। अब देखिए इसे क्या क्या दूर कर सकते हैं, measures to avoid miscommunication. अगर आपको मिसकम्युनिकेशन, देखिए ये हमने पढ़ा मिसकम्युनिकेशन हो गया हमारे पास, ये क्या हो गया कॉजेज ऑफ मिसकम्युनिकेशन किस कारण से होता है, और ये हमारे पास क्या होता है मिसकम्युनिकेशन हम देखिए कैसे अवॉइड कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम ही बच्चों हम लोग क्या कर सकते हैं, perfect practice, sorry practice active listening, यानी सही से हम लोग सुनने की प्रैक्टिस करनी चाहिए, डिस्कस करना चाहिए क्या क्या एक्सेप्टेशन होना चाहिए हमारे पास, अटेंशन देना चाहिए जो नॉन वर्बल क्यूज है उन्हें हमें क्या देना चाहिए, उनको भी अटेंशन देना चाहिए, क्लियर होना चाहिए किसी भी पॉइंट को लेकर कि अगर हाँ बोल रहे हैं तो भाई ये सही होना चाहिए हमारे पास, उसके बारे में फिर बाद में सोचना नहीं कि हाँ सुना सब कुछ अब बस वर्क करना है उसमें हमारे पास, ठीक है। अगला पॉइंट है देखिए आपका इंटरव्यू, ये आपके सिलेबस में दिया हुआ है। इंटरव्यू मतलब ही होता है हमारे पास क्या कि जब one way conver sorry one one to one conversation होता है, यानी मान के चलते हैं आप इंटरव्यू देने गए, अगर आप सभी छात्रों ने किसी इंटरव्यू दिया है तो कमेंट बॉक्स में बताइए आपके पास क्या होता है, एक टीम बैठी होती है या फिर एक आदमी होता है, वो आपसे कुछ सवाल जवाब पूछते हैं। तो इंटरव्यू मतलब ही होता है बेसिक कन्वर्सेशन, जहाँ क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं और आपको उनका जवाब देना रहता है। अब इसके थ्रू आप इन्फॉर्मेशन भी शेयर करते हैं, नो डाउट आपसे जो पूछा जाएगा तो भाई उसको आप जवाब दोगे। तो कम्युनिकेशन का एक पार्ट है हमारे पास इंटरव्यू होता है, जो कि आपके स्पीकिंग जो स्किल्स है वो भी बताता है कि भाई आप किसी को कैसे हैंडल हैंडल कर सकते हो, आपके बात व्यवहार कैसा है, आप कस्टमर को किस प्रकार हैंडल कर सकते हो, ये तमाम चीज इंटरव्यू होता है। अब इंटरव्यू को देखिए बहुत भागों में बांटा गया है, एक होता है स्ट्रक्चर, अनस्ट्रक्चर। अच्छा ये पीडीएफ नीचे जगह बच्चों माफ करिएगा, ठीक है, हम नीचे चले जाते हैं, एक मिनट रुक जाइए, ठीक है। देखिए हमारे पास क्या क्या होता है, एक होता है स्ट्रक्चर होता है, अनस्ट्रक्चर्ड होता है, स्ट्रेस बिहेवियर होता है, बिहेवियर बिहेवियरल होता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग और केस इंटरव्यू होता है, पैनल इंटरव्यू होता है, स्मॉल ग्रुप इंटरव्यू होता है, टास्क ओरिएंटेड। इस प्रकार देखिए टोटल आठ पार्ट में हमारा इंटरव्यू बढ़ता है। लेकिन आपको उतना याद नहीं रखना है, इंटरव्यू का देखिए इंपॉर्टेंस याद रखना है कि ये क्यों जरूरी है। देखिए इंटरव्यू आप अभी अगर एग्जाम्पल लेते हैं भाई, अगर आप यूपीएससी देते हो, ठीक है, आप जो भी बनना चाहते हो, ठीक है, अपने आप हटा दो यूपीएससी, ठीक है, आपका जिस भी पैनल में इंटरव्यू होता है तो इंटरव्यू एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, आपको सिखाता भी बहुत कुछ है कि हाँ आप क्या जानते हो किसी चीज़ के बारे में, आपका नजरिया क्या है, आपकी विचारधारा क्या है, आपके कम्युनिकेशन स्किल कितना है, क्रिटिकल थिंकिंग कितना रख सकते हो, आप किस पर डरे नहीं सहमे नहीं, ये सब के सब क्या होता है इंपॉर्टेंट। तो इंटरव्यू हमारे चीज़ कह सकते हैं हमारे व्यक्तित्व को निखारने की एक प्रक्रिया के अंतर्गत भी आप रख सकते हैं। तो ये बेसिकली स्टूडेंट को प्रिपेयर करता है ताकि वो क्या कर सके, बेसिकली हमारे जो कह सकते हो हम भी इंटरव्यू प्रिपेयर करते हैं तो इंटरव्यू से हमारे बहुत जीवन में फायदा होता है, ठीक है। तो इंटरव्यू जो जॉब सीकर से एम्प्लॉयर से उनके लिए बहुत ज़्यादा योगदान का काम करता है। तो आज के ज़माने में बात किया तो भाई बिना इंटरव्यू तो कुछ काम नहीं चलता। अगर आपको कहीं वर्क भी करना है तो आपको फिर सब इंटरव्यू लिया जाता है। कोई भी कंपनी काम करे प्राइवेट से प्राइवेट तो आपसे इंटरव्यू किया जाता है। अब इंटरव्यू किसी प्रकार का हो सकता है, ये आपका बॉडी लैंग्वेज स्मार्टनेस को देख के आपके जवाब देने का तरीका तर्कसंग्रह दिखाया जाता है कि आप सही से जवाब दे पा रहे हो नहीं दे पा रहे हो, ये तमाम चीज़ में दिखाया जाता है, ठीक है। तो ये आप लिखना चाहे तो इंपॉर्टेंस ऑफ इंटरव्यू रहा हमारे पास। आप इसे वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और सारा का सारा यहाँ पे लिखिएगा, ठीक है। देखिए लिखा हुआ है, मैंने आपको बस समझाने की यहाँ पर कोशिश की कि भाई क्या लिखा हुआ मैंने बता रहा हूँ, मेरे जो विचारधारा का इंटरव्यू क्या होता है वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये इंपॉर्टेंस ऑफ इंटरव्यू लिख लीजिएगा। लास्ट टॉपिक है हमारा देखिए पब्लिक स्पीच। पब्लिक स्पीच मतलब ही होता है हमारे पास क्या, तो पब्लिक स्पीच मतलब ये होता है जब हम लोग क्या करते हैं कम्युनिकेट का ही प-, लेकिन इसमें कम्युनिकेशन जो होता है वो ऑडियंस को हम लोग संबोधित करते हैं। मतलब जैसे नेताजी लोग आते हैं, नेताजी लोग आते हैं भाई बड़े बड़े स्टेज भाषण देते हैं और हम लोग पब्लिक जो रहते हैं उनके भाषण को सुनते हैं। जैसे स्कूल में भी होता है, प्रिंसिपल जी हमारे स्पीच देते हैं, हम लोग बैठे बैठे सुनते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज है, बड़े बड़े नेतागण या कोई सेलिब्रिटीज आते हैं, तो भाई उन चीज़ों की बात हो, इसी को हम लोग क्या कहते हैं भाई पब्लिक स्पीच कहा जाता है। अब इसका कम्युनिकेशन में भैया बहुत बड़ा योगदान है हमारे पास। कम्युनिकेशन का ये बैकबोन माना जाता है, रीढ़ की हड्डी है, बिना इसके तो काम नहीं। ये लोगों को इन्फ्लुएंस किस प्रकार करेगा, मोटिवेट करता है कि लोग हाँ इस प्रकार काम करें ना करें। तो ये हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट, सॉरी इंपॉर्टेंस बोल रहा हूँ, इसके कुछ महत्वपूर्ण योगदान है हमारे जीवन में। जैसे पहला ही बताया हुआ है कि ये बेसिकली हमारे पास जैसे मान के चलते हैं ये लोगों में कॉन्फिडेंस को क्या कर बिल्ड करता है, लोगों को एक जगह इकट्ठा करने में। लोग अगर आपके पास पब्लिक कहते हैं जो पब्लिक स्पीकिंग स्किल है आपके पास, तो आप लोगों को ये इकट्ठा कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो भाई आपके पास भीड़ क्यों आएगी बताइए, ठीक है, आप खुद सोच सकते हैं ये सब बात। तो ये पूरा पॉइंट लिखा हुआ है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा अपने अपने कॉपी में। और ये हमारा यूनिट जो थ्री है स्पीकिंग स्किल्स कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में देखिए अगर पूरा टॉपिक रीडिंग एंड हम लोग अंडरस्टैंडिंग पढ़ेंगे जो आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करने का मत करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।